Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, जैसे कि आप सबको पता है कि हम लोग 12 महीने में 13 फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं। तो अभी रिसेंटली दशहरा सेलिब्रेट करने के बाद bhubaneswar रेडी हो गया है गजलक्ष्मी पूजा को सेलिब्रेट करने के लिए, वो भी बहुत ही सुंदर सुंदर पूजा पंडाल के साथ। तो फिर चलिए आप सबके साथ मैं शेयर करती हूँ 2024 Gajalaxmi Puja bhubaneswar का ये सुंदर सा वीडियो। तो ये सबसे पहला पंडाल जो आप लोग इस वीडियो में देख रहे हो वो है जागमरा पूजा पंडाल। सबसे पहले हम लोग वहीं पे ही गए थे, हमारा पूजा पंडाल घूमने का जर्नी स्टार्ट हो गया था जागमरा से। यहाँ पे बहुत सुंदर एक तोरण बनाया गया है, पंडाल बनाया गया है और माता रानी को पूजा किया जा रहा है। वैसे आप सबको पता होगा कि कुमार पूर्णिमा के दिन से ही ये स्टार्ट होता है गजलक्ष्मी पूजा का त्यौहार। सो इवनिंग के टाइम पे ही माता रानी को पूजा किया जाता है, लेकिन जब हम लोग गए थे तभी पूजा स्टार्ट हुआ नहीं था। आप सबको दिख रहा होगा कि पूजा के लिए सब कुछ रेडी किया जा रहा था। तो कुछ इस तरह से बनाया गया है जागमरा पूजा पंडाल। आप लोग चाहो तो यहाँ पे आके ज़रूर विजिट कर सकते हो। Then हमारा सेकंड पूजा पंडाल का डेस्टिनेशन था Saubhagya Nagar bhubaneswar, new airport road में ही आपको मिल जाएगा ये वाला पंडाल। ये भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा एंड सुंदर लग रहा था guys. Golden and red colour का पैटर्न का बनाया गया था पंडाल और अंदर जाते ही आपको ऐसे ब्लू कलर के बैकग्राउंड के साथ गोल्डन कलर का तोरण भी देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे भी पूजा स्टार्ट हुआ नहीं था तो इसीलिए माता रानी के चेहरे को ढका हुआ रखा गया है गाइस। बट बहुत ही सुंदर तरीके से मूर्ति का स्थापना किया गया है। पूरा रेड कलर का साड़ी पहनाया गया है माता रानी को। ये गजलक्ष्मी पूजा है, यानी कि लक्ष्मी का आह्वान करेंगे हम हमारे घर पे। तो आप लोग यहाँ पे आके माता रानी का आशीर्वाद ज़रूर लेके जा सकते हो। वैसे आपके इलाके में कहाँ पे सबसे सुंदर गजलक्ष्मी पूजा मनाया जाता है कमेंट करके ज़रूर बताना। और bhubaneswar से अगर आप लोग हो तो bhubaneswar का कौन सा वाला पंडाल आपको अच्छा लगा ये भी कमेंट करके बताना ज़रूर। और सामने बजरंगबली जी का एक बहुत ही बढ़िया स्टैचू रखा गया था। शायद इसको लाइटनिंग वगैरह किया जाएगा बाद में, क्योंकि प्रॉपर लाइट का काम अभी तक बाकी है। बस एक दिन में ही कंप्लीट हो जाएगा, तो आप लोग जब आओगे तो अच्छे से दर्शन करके जा सकते हो। Then गए सौभाग्य नगर से सीधा हम लोग गंगानगर में पहुंच गए। वहाँ पे एक छोटा सा पंडाल बनाया गया था। इस तरह से माता रानी को वहाँ पे प्रतिष्ठा किया गया था। लेकिन बस थोड़ी देर आगे आते ही आपको एक बहुत ही बड़ा सा देखने के लिए मिल जाएगा पंडाल, जो कि पूरा green and white colour combination में बनाया गया है। एक्चुअली इसमें ना आर्टिफिशियल ग्रास दिया गया है, जो ग्रीन कलर के पैटर्न में आप सबको दिख रहा है। ये पूरा आर्टिफिशियल ग्रास ही लगाया गया था इसके ऊपर। ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा था गाइस। हम लोग जब अंदर गए, अंदर का डेकोरेशन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। मुझे तो ये वाला पंडाल बहुत पसंद आया। पूरा झूमर से भरा हुआ था एंड दोनों साइड में ना बड़े-बड़े आर्टिफिशियल फ्लावर्स लगाए गए थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक भी था। और यहाँ पे भी माता रानी का तोरण काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। चारों तरफ का डेकोरेशन आप सबको यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ। यहाँ पे हर साल पूजा किया जाता है माता लक्ष्मी को और हर साल बहुत अच्छे से इसको सजाया जाता है गाइस। ये जो सारे दीवारें यहाँ पे बनाए गए थे, आइसक्रीम स्टिक लगाए गए हैं, उसके ऊपर छोटे-छोटे सेल्स लगाए गए हैं।
इतना खूबसूरत काम किया गया है इसमें, पूरा बारीकी से इसमें सैंड का भी इस्तेमाल किया गया है, उसके साथ साथ ऐसे छोटे छोटे मिरर का भी काम किया गया है। नर्तकी के पोज में कहीं पे कोई ढोलक बजा रहा है, तो इस तरह के बहुत ही सुंदर काम हमें वहाँ पे देखने के लिए मिला गया। तो ये एक मस्ट रिकमेंडेड पूजा पंडाल है, गजलक्ष्मी पूजा पंडाल। आप लोग यहाँ पे ज़रूर विजिट करना। जो सेल्स का काम किया गया था ना, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया गए। यहाँ पे भी पूजा की तैयारियाँ चल रहा था जब हम लोग वहाँ पे गए थे, क्योंकि स्टार्टिंग से ही मैंने आप सबको बताया कि कुमार पूर्णिमा के दिन गजलक्ष्मी पूजा ना थोड़ा लेट में ही होता है, तो यहाँ पे भी माता रानी का चेहरा दर्शन नहीं हो पाया। बट दूसरी जगह पे हमने दर्शन किया है जो कि आपको वीडियो के आगे जाके पता लग जाएगा गाइस। बट ये वाला पंडाल घूमना मत भूलना, बहुत ही खूबसूरत पंडाल है गंगानगर युवा परिषद के द्वारा। Then हम लोग गए हमारे अगले डेस्टिनेशन में, जो कि है bhubaneswar का फेमस Gajalaxmi Puja pandal Bapuji Nagar में गाइस। तो इस बार का डेकोरेशन तो आप सबको दिख ही रहा होगा इस वीडियो में, इतना ज़्यादा खूबसूरत है ये, पूरा व्हाइट कलर में बनाया गया है एंड इनका थीम जो है वो है एंजल वर्ल्ड, यानी कि परियों का राज्य। तो सामने ऐसे बड़े-बड़े लक्ष्मी जी के वाहन बनाए गए हैं, यानी कि उल्लू बनाए गए हैं। ये तो बस बाहर का नज़ारा था, जब आप लोग अंदर जाओगे तो अंदर का खूबसूरती भी आप सबको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा गाइज। और यहाँ पे ना बापूजी नगर में हर साल गजलक्ष्मी पूजा में छोटा सा एक मेला भी लगता है, आप लोग मेले को भी एंजॉय कर सकते हो। वैसे पूजा स्टार्ट हुआ नहीं था तो इसीलिए थोड़ा बहुत कुछ स्टॉल्स हमें देखने के लिए मिले, लेकिन काफ़ी कुछ चीज़ें आपको इस मेले में मिल ही जाएंगे। Then guys हम लोग अंदर गए और अंदर ऐसे परियों का स्टैचू आपको देखने के लिए मिलेगा और पूरा वाइट कलर पैटर्न में है, जैसे कि मैंने बताया एक एंजल वर्ल्ड बनाया गया है। यहाँ पे माता रानी को विराजमान किया गया है लोटस के ऊपर और पूजा की तैयारियां कितनी अच्छी तरीके से चल रहा है आप सबको दिख ही रहा होगा। और यहाँ पे बापूजी नगर में आप सबको आना ही है, क्योंकि bhubaneswar का सबसे फेमस पूजा पंडाल गजलक्ष्मी के लिए बापूजी नगर ही है गाइस। तो जब आप लोग आओगे तो ऑलरेडी पूजा हो गया होगा, तो आप लोग माता रानी का दर्शन भी करके यहाँ से जा सकते हो। बट उससे पहले आप लोग यहाँ के थोड़ा डेकोरेशंस के ऊपर भी ध्यान दो कि कितने सुंदर से इसको बनाया गया है। एंजल्स बनाए गए हैं, स्काई हर्स या फिर एंजल हर्स बनाए गए हैं। ऐसे बहुत ही सुंदर सुंदर चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। लाइक इनका जो तरीका है ना बनाने का, ये मुझे हमेशा पसंद आता है। कुछ ना कुछ नई थीम ये लोग लेके आते हैं। तो कलश यात्रा किया जाता है पूजा से पहले, तो इसीलिए पूजा का सारे कलश वहाँ पे रखा गया था। एंजल इन्होंने इतने बारीकी से बनाया है, आप सबको यहाँ पे दिख ही रहा होगा गाइस। सच में लगेगा कि आप लोग कहीं परियों के राज्य में ही हो, इतना ज़्यादा खो जाओगे आप लोग वहाँ पे जाके। लेकिन खो जाने से पहले मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस तो आते ही रहेंगे और आ भी रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना गाइस, एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ तो आपको ज़रूर शेयर करना है, ताकि आप लोग उनके साथ ये पूजा पंडाल घूमने के लिए, देखने के लिए आ सको।
तो कुछ देर यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद फिर हम लोग बाहर आए और हमें ये चटपटा खाना वहाँ पे दिख गया, तो मैंने यहाँ पे पानी पूरी ट्राई कर लिया क्योंकि मुझे पानी पूरी बहुत पसंद है, हर लड़की को पसंद है शायद। और यहाँ पे मेरे हस्बैंड खा रहे थे घुगनी चाट। तो यहाँ पे डोसा वगैरह भी मिल जाएगा, पकोड़ा वगैरह भी मिल जाएगा, मटर सूप जो कि पूरी फेमस है वो सारा कुछ चीज़ें भी यहाँ पे मिल जाएगा। मथुरा केक एंड कटलेट तो यहाँ पे मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि हर मेले का शान होता है वो। Then वहाँ पे घूमने के बाद फिर हम लोग आगे आगे अशोक नगर में गए और अशोक नगर में ऐसे जगमगाता हुआ एक सुंदर सा पूजा पंडाल का गेट हमें देखने के लिए मिल गया। तो हम लोग बिना सोचे समझे उसके अंदर घुस गए क्योंकि हमेशा यहाँ पे पूजा पंडाल लगता है, छोटा सा है लेकिन बहुत खूबसूरत देवी माँ का विराजमान किया जाता है। तो इधर हम लोग गए और आप सबको यहाँ पे दिखा रही हूँ पंडाल का विजुअल जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर था guys. Golden red and pink colour का ऐसे ब्राइट कलर में ये पंडाल बनाया गया था, तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगा। एक्चुअली ये सारा जो फेस्टिव का माहौल होता है ना वो मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद है, शायद आप सबको भी पसंद होगा क्योंकि माहौल इतना जॉयफुल हो जाता है, इतना पावन हो जाता है, किसी और काम में मन ही नहीं लगता गाइज़। और फेस्टिव सीज़न में ना मुझे ना कुछ ना कुछ नई चीज़ें खरीदने का मन करता है, सजना संवरना अच्छा लगता है, घूमना अच्छा लगता है, पंडाल घूमना अच्छा लगता है। आपको कैसा लगता है कमेंट करके बताना ज़रूर। यहाँ पे दर्शन करने के बाद फिर हम लोग आगे बढ़े। आगे मतलब अशोक नगर से थोड़ी देर आगे जाते ही आपको इस तरह का एक सुंदर सा सजावट दिख जाएगा। यहाँ पे एक माता रानी का छोटा सा मंदिर है जहाँ पे हर साल पूजा किया जाता है। बट इस बार जब हम लोग वहाँ पे पहुँचे ना, सजावट तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर था, लेकिन वहाँ पे माता रानी को सजाया जा रहा था, साड़ी वगैरह पहनाया जा रहा था, गहना वगैरह पहनाया जा रहा था, तो हमने दर्शन नहीं किया। और आगे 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 मतलब श्रुति श्रेया कम्प्लेक्स के पास आपको जाना है, वहाँ पे भी हर साल पंडाल लगता है, श्रेया स्क्वायर जिसको हम लोग बोलते हैं, वहाँ पे भी इस तरह का सुंदर सा पंडाल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे ना सजावट चल रहा था, जैसे कि माता का तोरण यहाँ नीचे रखा हुआ है, पूरा प्रॉपर वाइट कलर में था एंड ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। पूरा जब बन जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा एक सुंदर सा लुक आएगा। यहाँ पे लोटस का पूरा माला रखा गया था गाइस, लेकिन आप लोग ये वाला पंडाल ज़रूर विजिट करना श्रुति श्रेया कम्प्लेक्स के पास। Then हम लोग आगे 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 आने के बाद आपको इस तरह का राम मंदिर के साइड में एक छोटा सा पंडाल दिख जाएगा, पूरा राम मंदिर के साइड में ही है। जब हम लोग अंदर गए, अंदर ऐसे ब्लू एंड रेड कॉम्बिनेशन का बहुत ही सुंदर एक डेकोरेशन किया गया था। ऊपर ऐसे छोटे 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 कुछ हैंगिंग्स वगैरह लगाए गए थे जो कि काफ़ी ज़्यादा एक डेकोरेटिव एंड वाइब्रेंट लुक भी दे रहा था। Then guys हम लोग पहुंच गए थे जनपथ में। जनपथ में भी हर साल यहीं पे ही पंडाल लगता है, ये पूरा एच एन एम के फ्रंट में ही है, आपको मिल जाएगा वो वाला पंडाल, देख लेना। उसके बाद हम लोग गए शहीद नगर दुर्गा पूजा पंडाल में, जहाँ पे गजलक्ष्मी पूजा किया जाता है। जहाँ पे दुर्गा पूजा हुआ था उसी पंडाल में ही गजलक्ष्मी पूजा किया जाता है। और ये पूरा तोरण जो आप लोग देख रहे हो पूरा चांदी का ही है। तो यहाँ पे यही स्पेशलिटी है कि ये पूरा चांदी का तोरण bhubaneswar में शायद एक ही जगह पे ही बनता है, वो भी शहीद नगर गजलक्ष्मी पूजा के पंडाल में ही आपको देखने के लिए मिलेगा गाइस। तो आप लोग ये वाला पंडाल ज़रूर विजिट करना और बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे पूजा किया जाता है। एंड फाइनली हम लोगों ने माता रानी का पूरा दर्शन कर लिया। यहाँ पे पूजा ख़त्म हो गया था और हमने दर्शन कर लिया। आप सबको भी इस वीडियो के थ्रू मैं दर्शन करा रही हूँ। बहुत खूबसूरती से इनको विराजमान किया गया है और पूजा पार्वण का माहौल पूरा बना हुआ था वहाँ पे गाइस। Then शहीद नगर में और एक पूजा पंडाल भी हर साल बनाया जाता है, तो हम लोग इस बार भी गए थे सुंदर सा गेट के थ्रू। वहाँ पे जाके हमने देखा व्हाइट एंड ब्लू कॉम्बिनेशन में बनाया गया है पंडाल और ये गोल्डन कलर का तोरण। यहाँ पे जो माता रानी विराजमान करती है हर साल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है गाइस। लेकिन यहाँ पे पूजा का तैयारियाँ चल रहा था गाइस, आप सबको दिख ही रहा होगा। तो माता रानी ऐसे ही थी और हमने ऐसे ही दर्शन किया, लेकिन आप लोग जाओगे तो अच्छे से दर्शन करके आना। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है यहाँ पे माता रानी। और ऐसे भी आप लोग देख ही सकते हो पूरा रानी कलर का साड़ी के साथ ये गोल्डन कलर का ज्वेलरी और यहाँ पे हाथी की सवारी यानी कि गजलक्ष्मी पूजा है ये गाइस। Then शहीद नगर से जाके हम लोग बानी विहार ट्रैफिक स्क्वायर के पास एक छोटा सा पंडाल बनाया गया था, वहाँ पे गए थे गाइस। आप लोग भी जाके यहाँ पे दर्शन कर सकते हो क्योंकि शहीद नगर से पूरा नज़दीकी में ही आपको ये मिल जाएगा। तो हमने पूरा जागमरा से स्टार्ट किया था अपना पूजा पंडाल घूमने का जर्नी और अभी हम लोग बानी विहार स्क्वायर के पास पहुंच गए हैं। तो आप लोग हमारे रूट को फॉलो कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने हिसाब से अपना रूट फॉलो करके घूमने जा सकते हो, क्योंकि bhubaneswar के और भी बहुत सारे जगहों पे गजलक्ष्मी पूजा का पंडाल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन हम जो जो सारे पंडाल घूमे थे इस वाले वीडियो में आपको बस उतना ही देखने के लिए मिलेगा। वैसे बानी विहार स्क्वायर से हम लोग डायरेक्टली आ गए थे आचार्य विहार में गाइस। आचार्य विहार में डेकोरेशन देख के तो आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पे पूजा चल रहा है, लेकिन आचार्य विहार की कॉलोनी के अंदर है एक छोटा सा पार्क, उसी पे ही ये पूजा पंडाल बनाया गया है एंड ये बहुत खूबसूरत बनाया गया है गाइस। तो आप लोग इसको बिल्कुल भी मिस मत करना। यहाँ पे एक छोटा सा पार्क है, जैसे कि आप सबको वीडियो में दिख ही रहा होगा, पूरा पार्क को इन्होंने सजा दिया है। और यहाँ का डेकोरेशन का थीम आप सब देख ही सकते हो कि कोणार्क मंदिर के थीम पे ही इसको बनाया गया है गाइस और बहुत खूबसूरती से बनाया गया है। और यहाँ पे कीर्तन भी चल रहा था। सो तो वहाँ पे कुछ देर हम लोग रुके, कीर्तन देखे, माता रानी को दर्शन किया। बहुत सारे लोग वहाँ पे बैठ के पूजा देख भी रहे थे क्योंकि यहाँ पे सिटिंग अरेंजमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। एंड गाइस दोनों तरफ ऐसे छोटे-छोटे मिट्टी के घर का रेप्लिका बनाया गया है और जैसे उड़ीसा के कल्चर को रिप्रेजेंट किया जाता है ना, घर के ऊपर ऐसे पेंटिंग करके उसको भी बनाया गया है। यहाँ पे पूरी श्री मंदिर का भी कुछ रेप्लिका बनाया गया था। तो ओवरऑल ये जगह मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो आप लोग ये आचार्य विहार वाला पंडाल ज़रूर घूमना। यहाँ पे कुछ इस तरह से लाइटनिंग वगैरह भी किया गया था गाइस, पूरा फेस्टिव माहौल था तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। Then हम लोग वहाँ से पहुँच गए थे सीआरपी में। सीआरपी स्क्वायर में भी हर साल पूजा किया जाता है गजलक्ष्मी माँ को और इस साल भी कुछ इस तरह सा पंडाल बनाया गया था गाइस। बैकग्राउंड में फूलों का डेकोरेशन किया गया था और यहाँ पे पूजा स्टार्ट हुआ नहीं था, कुछ इस तरह सा इनका गेट बनाया गया था। तो यहाँ से सीधा निकल के हम लोग आ गए थे कोलथिया, जिसका गेट धोली का रिप्रेजेंटेशन था। एंड यहाँ पे हर साल बहुत बड़ी तरीके से पूजा किया जाता है गजलक्ष्मी पूजा। इस बार का अरेंजमेंट भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा था गाइस, आप सबको दिख रहा होगा। और यहाँ पे ऑलरेडी पूजा हो गया था तो हमने माता रानी का दर्शन बहुत अच्छे से किया और आप सबको भी दर्शन करवा रही हूँ इस वीडियो के थ्रू। पूजा हो चुका था तो इसीलिए धूप के वजह से आपको यहाँ पे थोड़ा धुआं धुआं दिख रहा होगा, लेकिन बैकग्राउंड का तोरण आप लोग देख ही सकते हो। Green, red and pink colour combination में इसको बनाया गया था तो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा था गाइस। गणपति जी और सरस्वती माता विराजमान किए हैं दोनों साइड में और बीच में है हमारे लक्ष्मी मैया। तो यहाँ पे आप लोग विजिट कर सकते हो गाइस, ये बहुत बड़ा एक पंडाल बनाया जाता है हर साल कोलथिया में, तो आप लोग यहाँ पे चाहो तो आके एक बार दर्शन कर सकते हो। और हम तो हर साल इधर आते हैं, दर्शन करते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग भी अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर आइए, bhubaneswargajalaxmipuja 2024 को एंजॉय कीजिए। एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो को लाइक कर लेना। हम लोग बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गजलक्ष्मी पूजा एंजॉय करो एंड बाय बाय।